गाइस आज का वीडियो आहूजा का जितना भी एम्पलीफायर है सभी का प्राइस बताने वाला हूँ, वो भी 2023 का, जो कि आप लोग भारी डिमांड कर रहे थे कि आहूजा का जितना भी एम्पलीफायर है सभी का प्राइस बताइए, वो भी लेटेस्ट प्राइस, मतलब अभी का प्राइस 2023 का प्राइस बताइए। तो चलिए मैं फाइनली आप सभी के सवाल को देखते हुए इस वीडियो को बनाया हूँ और इसमें आपको टोटल 22 एम्पलीफायर की प्राइस आपको देखने को मिलेगा, जो कि 2023 का रहने वाला है। मैं आप सबको एक चीज बताना चाहूंगा, देखिए प्राइस ऑफिशियली मतलब जो आहूजा की तरफ से कोई भी मतलब जानकारी नहीं दिया है। मैं आप सबको बताना चाहूँगा, देखिए सभी के एरिया में ये एक या डेढ़ हज़ार के अंतर आपको देखने को मिलेगा, मतलब एक्स्ट्रा आपको पैसा देना पड़ेगा अभी के टाइम में। तो कितना प्राइस आपको देखने को मिलेगा इन सब एम्पलीफायर में आपको पता चलेगा इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही इस वीडियो लाइक और बेल को ऑल पर जरूर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो तो शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे, देखिए आहूजा का बहुत सारा एम्पलीफायर आता है और सभी एम्पलीफायर की प्राइस लिस्ट एक वीडियो में संभव नहीं है, इसलिए मैं इसका सेकंड पार्ट लेकर जरूर आऊंगा। जितना भी बचा कुछ एम्पलीफायर रहेगा मैं सभी का प्राइस बताऊंगा। हालांकि इस वीडियो में पहला पार्ट आप लोग मान सकते हो, सेकंड पार्ट भी जरूर आएगा। तो इस वीडियो में टोटल 22 एम्पलीफायर की प्राइस लिस्ट बताने वाला हूं, जो कि 2023 का होने वाला है। चलिए मैं आप सबको एक एक करके बताता हूं। तो सबसे पहला एम्पलीफायर आहूजा की तरफ से एस एस बी पैंतालीस ई एम। तो इस एम्पलीफायर को आप लोग जानते होंगे, सबसे छोटा एम्पलीफायर मान सकते हैं। ये एम्पलीफायर आपका पैंतालीस वोल्टेज का आरएमएस पावर के साथ आता है और इसका प्राइस की बात करूंगा, अभी के प्राइस पाँच हज़ार से लेकर बावन सौ रुपया में आसानी से मिल जाएगा आपके एरिया में। और इसमें आपका एक से डेढ़ हज़ार ही ज़्यादा आपको दिनों मिलेगा। और अगला एम्पलीफायर की बात करूं तो अगला एम्पलीफायर डी पी ए पाँच सौ सत्तर एम, इस एम्पलीफायर को भी जानते होंगे। ये एम्पलीफायर आपका आरएमएस पर पचास वोल्टेज और मैक्सिमम पर आपका पचहत्तर वोल्टेज ये प्रोवाइड करता है। और इसका प्राइस की बात करूं 2023 का पाँच हज़ार नौ से लेकर छः हज़ार तीन सौ के बीच में मिल जाएगा। इसमें भी आप लोग मान सकते हैं, मतलब एक से डेढ़ हज़ार ही इंक्लूड किया है, मतलब इन्हीं के रेंज में आपको मिल जाएगा। और आप लोग अभी के टाइम में इतनी प्राइस में आपको लगभग मिल ही जाएगा। और अगला मॉडल की बात करूं आहूजा का एस एस बी साठ ई एम, इस एम्पलीफायर को भी जानते होंगे आप लोग। ये एम्पलीफायर आपका पैंसठ वाट आरएमएस पावर होता है और नब्बे वाट मैक्सिमम पावर ये प्रोवाइड करता है। और इसका प्राइस की बात करूं, ये आपका छः हज़ार नौ से लेकर सात हज़ार चार सौ के बीच में आपको मिल जाएगा। और अगला मॉडल की बात करूं तो आहूजा का ये मॉडल डी पी ए सात सौ सत्तर एम, जो कि बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर है। और इसका वोल्टेज की बात करूं, ये एम्पलीफायर आपका पचहत्तर वोल्टेज का होता है, मैक्सिमम ये हंड्रेड वाट तक प्रोवाइड करता है। साथ ही प्राइस की बात करूं, ये आपका सात हज़ार से लेकर साढ़े सात हज़ार के अंदर आपको मिल जाएगा। अगला मॉडल की बात करूं आहूजा का एस एस बी अस्सी एम, और ये एम्पलीफायर आपका अस्सी वोल्टेज का होता है और मैक्सिमम पर आपका एक सौ दस वोल्टेज देखने को मिल जाएगा। और इसका प्राइस की बात करूं, जो कि अभी के टाइम में सात हज़ार पाँच सौ लेकर आठ हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा।
और चले अगला मॉडल की बात करूँ आहूजा का एस एस बी पचासी एफ़ एक्स और ये एम्पलीफायर आपका पचासी वोल्टेज का होता है और मैक्सिमम पर आपका एक सौ दस वोल्टेज का होता है। इसका प्राइस की बात करूँ, ये आपका साढ़े नौ हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। चलिए अगला मॉडल की बात करूँ आहूजा का एस एस बी अस्सी डी एफ़ एम। तो इस एम्पलीफायर को बाकी में आप लोग जानते होंगे, इसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर भी देखने को मिल जाता है। ये पर आपका अस्सी वोल्टेज का होता है और मैक्सिमम पर आपका एक सौ दस वोल्टेज का होता है। प्राइस की बात करूँ, ये आपका नौ से लेकर दस हज़ार के अंदर ही आपको मिल जाएगा, लगभग इन्हीं के रेंज में आपको मिलना है और इसी अंदर मिल जाएगा। अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का एस एस ए हंड्रेड एम। इस एम्पलीफायर को बाकी में आप लोग जानते होंगे, ये एम्पलीफायर आपका आर एम एस पार एक हज़ार सॉरी एक सौ वोल्टेज और मैक्सिमम पर आपका एक सौ तीस वोल्टेज देखने को मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ, ये आपका अंडर दस हज़ार में आपको मिल जाएगा, इन्हीं के रेंज में आपको मिलना है और लगभग आपको मिल ही जाएगा। और अगला मॉडल आहूजा का एस एस बी एक सौ बीस डी पी, इस एम्पलीफायर को भी आप लोग जानते होंगे। ये एम्पलीफायर आपका आर एम एस पार एक सौ बीस वोल्टेज का होता है और मैक्सिमम पावर आपका एक सौ साठ वाट ये प्रोवाइड करता है। इसका प्राइस की बात करूं, ये आपका लगभग दस से लेकर ग्यारह हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा, जो कि दो हज़ार तेईस का प्राइस की मैं बता रहा हूँ। हालांकि इसमें आपको ज़्यादा प्राइस सुनने में मिल जाता है, लेकिन इन्हीं के रेंज में आपको मिल जाएगा। और अगला मॉडल की बात करूं आहूजा का एस एस बी एक सौ बीस और ये भी एम्पलीफायर आप लोग को पता होगा। और ये एम्पलीफायर आपका आर एम एस पार एक सौ बीस वोल्टेज का होता है और मैक्सिमम पावर आपका एक सौ साठ वाट का होता है। इसका प्राइस आपका नौ हज़ार तीन सौ लेकर आपका नौ हज़ार सात सौ फिर नौ हज़ार आठ सौ के बीच में आपको मिल जाएगा एम्पलीफायर। और अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का एस एस ए एक सौ साठ डी पी और उससे थोड़ा सा आपको ज़्यादा प्राइस देने मिलेगा। तो ये एम्पलीफायर आपका आर एम एस पार एक सौ साठ वाट और मैक्सिमम पर आपका एक सौ बीस वोल्टेज देखने मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ, ये आपका तेरह से लेकर साढ़े तेरह हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। चलिए अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का एस एस ए एक सौ साठ ई एम और ई एम पर आपका एक सौ साठ वाट और मैक्सिमम पर आपका दो सौ बीस वोल्टेज आपको देखने मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ, ये आपका बारह हज़ार के अंदर आपको मिल जाएगा और इन्हीं के रेंज में आपको मिलना है, लगभग आपको मिल ही जाएगा। अगला मॉडल की बात करूं आहूजा का S S A two fifty F X, जो कि एफ एक्स वाला मॉडल है, जो कि आप लोग जानते होंगे। ये पर आपका दो सौ पचास वोल्टेज आर एम एस पार और मैक्सिमम पर आपका तीन सौ वोल्टेज होता है। और इसका प्राइस की बात करूं, सत्रह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। इसमें आपको मतलब थोड़ा सा एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिलेगा, जो कि डिले, रिपीट और इको का सिस्टम आपको देखने को मिलेगा इस एम्पलीफायर में, मतलब अच्छा खासा ये फंक्शन है। और अगला मॉडल की बात करूं आहूजा का S S A two fifty D P, जो कि उसी मॉडल का डी पी वाला मॉडल है। और ये एम्पलीफायर आपका सेम वोल्टेज का आता है, जो कि दो सौ पचास वोल्टेज और मैक्सिमम पर आपका तीन सौ वोल्टेज। और प्राइस की बात करूं, इसमें आपको सत्रह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा, मतलब सेम दोनों ही एक ही प्राइस के साथ आता है। और इसमें आपको डिजिटल प्ले एम्पलीफायर देखने को मिलेगा, मतलब इसमें आपको सब कुछ लगा सकते हैं।
और आखिर बात करेंगे जो कि इसका लास्ट वाला मॉडल जो कि आहूजा का S S A two fifty M, जो कि सबसे पॉपुलर एम्पलीफायर और चाहता एम्पलीफायर है। और ये एम्पलीफायर सेम वोल्टेज का आता है जो कि दो सौ पचास वोल्टेज आर एम एस पर, मैक्सिमम पर आपका तीन सौ वोल्टेज। और इसका प्राइस की बात करूँ सोलह हज़ार से सत्रह हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। चलिए अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का S S A three fifty. इस एम्पलीफायर को भी आप लोग जानते होंगे। ये एम्पलीफायर आपका आर एम एस पर साढ़े तीन सौ वोल्टेज का होता है और मैक्सिमम पर आपका साढ़े चार सौ वोल्टेज का होता है। और इसका प्राइस की बात करूँ ये आपका उन्नीस से लेकर बीस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा, लगभग इन्हीं के रेंज में आपको मिलना है और मिल ही जाएगा। और अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का S S A five thousand E M, तो इस एम्पलीफायर को भी आप लोग जानते होंगे। ये एम्पलीफायर आपका पाँच सौ वोल्टेज का होता है और मैक्सिमम पर आपका सात सौ पचास वोल्टेज का होता है। प्राइस की बात करूँ ये आपका पच्चीस से लेकर छब्बीस हज़ार और किसी एरिया में लगभग सत्ताईस तक आपको मिल जाएगा, लगभग इन्हीं के रेंज में आपको मिलना है और लगभग मिल ही जाएगा। और अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का, उसी का डीपी वाला model S S A five thousand D P, और इसमें आपको डीपी का फॉर्म आपको पता होगा लगभग। ये पर आपका सेम वोल्टेज का आता है जो कि पाँच सौ वोल्टेज और मैक्सिमम पर आपका सात सौ पचास वोल्टेज। प्राइस की बात करूँ इसमें आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको पैसा देना पड़ेगा जो कि आपका छब्बीस से लेकर सत्ताईस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। तो उसी मॉडल से थोड़ा सा आपको एक या डेढ़ हज़ार के अंदर आपको ज़्यादा प्राइस देखने को मिलेगा लगभग। और अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का S S A seven thousand, और इस एम्पलीफायर को भी आप लोग जानते होंगे। ये पर आपका सात सौ वोल्टेज आर एम एस के साथ आता है और मैक्सिमम पर आपका नौ सौ पचास वोल्टेज होता है। प्राइस की बात करूं ये लगभग आपका बत्तीस से तैंतीस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। चलिए अगला मॉडल की बात करूं आहूजा का S S A ten thousand, और इस एम्पलीफायर को भी बाकी में आप लोग जानते होंगे। ये एम्पलीफायर आपका एक हज़ार वोल्टेज आर एम एस के साथ आता है और मैक्सिमम पर तेरह सौ पचास वोल्टेज होता है। और इसका प्राइस की बात करूं बयालीस से लेकर तैंतालीस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। हालांकि इससे मतलब दो हज़ार बाईस की प्राइस की बात करूं इसका प्राइस थोड़ा सा कम था, लेकिन अभी के प्राइस थोड़ा सा इसका बढ़ा दिया है, लगभग इन्हीं के रेंज में आपको मिल जाएगा। और चले नेक्स्ट एम्पलीफायर की बात करूं आहूजा की टी जेड ए बारह सौ, इस एम्पलीफायर को भी आप लोग थोड़ा बहुत जानते होंगे। ये एम्पलीफायर आपका साठ वाट का होता है और मैक्सिमम पर आपका एक सौ बीस वाट का होता है। प्राइस की बात करूं ये आपका दस से लेकर साढ़े दस हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। अगला मॉडल की बात करूंगा इसी का जो कि टी जेड ए पंद्रह सौ डी पी, और इस एम्पलीफायर को भी आप लोग थोड़ा बहुत जानते होंगे, लेकिन इसका मॉडल नंबर से वोल्टेज बहुत ही चेंज देखने को मिलेगा आप सभी को, जो कि इसका आर एम एस पार अस्सी वोल्टेज और इसका मैक्सिमम पर आपका एक सौ वोल्टेज देखने को मिल जाएगा। और प्राइस की बात करूँ आपका तेरह हज़ार पाँच सौ के बीच में आपको मिल जाएगा, लगभग इन्हीं के रेंज में मिलता है, लगभग आपको मिल ही जाएगा। अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का टी जेड ए पंद्रह सौ, और इस एम्पलीफायर को भी आप लोग जानते होंगे, वही मॉडल है जो कि इसका आर एम एस पर आपका अस्सी वोल्टेज और मैक्सिमम पर आपका सौ वोल्टेज देखने को मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ इसमें आपको थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा पिछले वाला मॉडल से, साढ़े बारह से लेकर तेरह हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा।
और अगला मॉडल की बात करूँ आहूजा का टी जेड ए दो हज़ार डी पी और डी पी आप लोग जानते होंगे शायद, लगभग आपको पता होगा।
और
ये एम्पलीफायर आपका टू जोन वाला एम्पलीफायर होता है जो कि आपको देखने को मिल जाता है। पर जोन ये आपका एक्स प्लस एक सौ वोल्टेज प्रोवाइड करेगा आरएमएस पर। मैक्सिमम पावर की बात करूँ एक सौ तीस प्लस एक सौ तीस दोनों जोन में आपको मैक्सिमम पावर देखने को मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ आपको पच्चीस से छब्बीस हज़ार फिर किसी जगह में आपको सत्ताईस तक भी देखने को मिल जाएगा लगभग।
और।
अगला मॉडल की बात करूंगा आहूजा का टी जेड ए दो हज़ार और इसमें भी आपका टू जोन एम्पलीफायर होता है, हालांकि वो आपका डी पी वाला था और ये आपका सिंपल वाला है। तो ये आपका एक्स प्लस एक सौ आरएमएस पावर पर जोन और मैक्सिमम पावर आपका सेम होएगा जो कि एक सौ तीस प्लस एक सौ तीस मैक्सिमम पावर। प्राइस की बात करूँ इसमें आपको थोड़ा सा कम दिनों मिलेगा, उन्नीस से बीस हज़ार के अंदर आपको मिल जाएगा एम्पलीफायर, तो आप इसे ले सकते हैं। तो लगभग मैंने आप सभी को टोटल बाईस एम्पलीफायर की प्राइस लिस्ट बताया हूँ जो कि अभी की प्राइस। और मैं आप सबको एक चीज़ बताना चाहूँगा, देखिए आप लोग ज़्यादातर कमेंट करते हैं कि प्राइस लिस्ट गलत है, तो देखिए आहूजा की तरफ से कोई भी प्राइस लिस्ट नहीं बताया है, ना बल्कि जारी किया है। ये जो कि जो आप सभी के एरिया की प्राइस की बात करूँ जो कि आपके मार्केट में, तो अपने हिसाब से जो कि एक से डेढ़ हज़ार जो प्राइस बढ़ाया है उसी हिसाब से मैं आप सभी को प्राइस बताया हूँ। लगभग इन्हीं के लिए आपको मिल जाएगा, लगभग आपको मिलेगा मिलेगा आप लोग पता कर लीजिए अपने एरिया में, आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो में यहीं तक, और वीडियो कैसा लगा कमेंट और लाइक करके बताइए, इसका सेकंड पार्ट भी आने वाला है। तो बस वीडियो में यहीं तक।